नमस्कार, मैं जानवी, NSDL के ओर से NPS की पार्शाला में आपका स्वागत करती हूँ हमें ये बताते हुए बेहत खुशी हो रही है कि NPS के बहुत सारे फीचर्स के बारे में हमने लगबग 30 से भी जादा वीडियो आपके लिए हमारे YouTube चैनल पर उपलबद कराए और इन्हें काफी अप्रीशेट भी किया गया है इन्ही में से कुछ वीडियो में हमने NPS से पेंशन प्लान के बारे में तथा पेंशन पाने के लिए रिक्वेस इनिशेट कैसी की जाए और नोडल ओफिस उस रिक्वेस को कैसे वेरिफाय करे इत्यादी के बारे में डीटेल डिसकेशन किया है लेकिन अलग-अलग फोरम में हमें अक्सर पूछा गया है कि ये पेंशन प्राप्त करने की प्रक्रिया कब शुरू होती है और इस प्रक्रिया को पूरा करने के लिए सब्सक्राइबर को क्या-क्या करना जरूरी है तो चलिए आज हम इसी के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करते हैं और इस टॉपिक पर बात करने के लिए मेरे सीनियर कलिक मंदार जी है सर, NSDL NPS की पाटशाला में आपका स्वागत है धन्यवाज जानवी सर, सबसे पहले तो आप हमें ये बताईए कि सब्सक्राइबर को ये कैसे पता चलेगा कि पेंशन प्राप्त करने की प्रक्रिया कब शुरू होती है क्या उसे रिटार्मेंट या साट साल की उम्र के बाद ही ये प्रक्रिया शुरू करनी होती है पेंशन प्राप्त करने की प्रक्रिया शुरू करने के लिए सब्सक्राइबर को रिटार्मेंट या साट की उम्र तक रुखने की ज़रूरत नहीं है इसकी सुचना CRA द्वारा सब्सक्राइबर के रिटार्मेंट डेट, जो CRA सिस्टेम में रिजिस्टर हुए है, in case of government subscriber, या in case of individual subscriber, साट की उम्रे से 6 मैंने पहले ही दी जाती है. ऐसे subscriber के लिए system में एक unique number generate होता है, जो 10 digit का होता है, इसे claim ID के थे हैं, और इसी claim ID की मदद से subscriber future में withdrawal request initiate कर सकता है. सर अपने ये तो बता दिया कि claim ID क्या है, पर subscriber को कैसे मालूम होगा कि CRA system में उसका claim ID generate हो गया है? जानवी, this is a good question. जैसे ही subscriber का claim ID CRS system में generate होता है, उसकी सूचना उसे लेटर द्वारा दी जाती है. और ये लेटर सब्सक्राइबर के registered address पर भेजा जाता है. अब हो सकता है कि उसे लेटर ना मिला हो, या फिर उसने मिला हो लेकिन उसने खो दिया हो. इसको ध्यान में रखते हुए, CRA system द्वारा claim ID generation की सूचना, subscriber के registered mobile number और email ID पर, retirement के तीन मैना पहले और एक मैना पहले भेजी जाती है, as a part of reminder. इसलिए हम subscriber को बार-बार यह remind कराते हैं, और हमने पहले भी वीडियो में subscriber के यह बताया है, कि उनके NPS account में, उनका mobile number और उनका email ID हर समय updated रहना बहुत ही ज़रूरी है, ताकि सिर्फ claim ID नहीं, CRA द्वारा भेजी जने वाली और भी अलग alerts है, जो वो समय पर पा सके हैं. सर, एक बात और, आपने कहा कि claim ID retirement के छे मेने पहले जनरेट होता है, सर लेकिन छे मेने पहले ही क्यों, इसे retirement के एक मेने पहले भी जनरेट किया जा सकता है? Your question is quite logical, जनवी. लेकिन मैं यहाँ पर subscriber को बताना चाहूंगा, कि यह जो समय, छे मेने का समय subscriber को दिया जाता है, वो इसलिए है कि subscriber अपने retirement की प्रक्रिया, आवशक प्रक्रिया, पूरी करने में उन्हें एक परियाप समय मिल सके. Subscriber अपने account के details, जैसे bank details, address details, अगर वो retirement के बाद कहीं और shift होना चाहता है, nominee details, इत्यादी verify करके उसे update भी कर सकता है. यह इसलिए, क्योंकि यह details subscriber जब online withdrawal request initiate करता है, तब बदले नहीं जा सकते. एक बात और, कि कोई भी NPS subscriber ज़्यादा से ज़्यादा pension पाना चाहेगा, लेकिन उसके लिए जो आवशक information है, जैसे कितने annuity service provider है, उनके दी जाने वाली pension plan और उनसे मिलने वाली pension की amount, इसकी जानकरी होनी आवशक है, ताकि subscriber retirement समय एक informed decision ले सके. तो ये जो छे मैने का समय उपलब्द है, ये समय में subscriber इन सब की जानकरी ले सकता है, यानि कि NPS के अंदर कौन-कौन से annuity service provider है, उनकी अलग-अलग क्या schemes है, हर एक scheme से उसे कितनी pension मिल सकती है, इसकी जानकरी वो पहले से ही ले सकता है. अलग-अलग annuity service provider द्वारा दी जेने वाली pension plan और उनसे मिलने वाली pension amount के बारे में, तुमको तो पता ही हमारा और एक वीडियो है, जिसमें हमने detail में चर्चा की है, इसके अलवा हमारे website पे भी एक annuity service provider का corner है, जिसमें ये information subscriber ले सकता है. ये तो हुई बात जो subscriber को हम लोग intimate करते है claim ID के, लेकिन इसके अलावा भी, जैसे ही claim ID generate होता है, नोडल office या P.O.P के login में वो दर्चा जाता है, और जब तक ये नोडल office या P.O.P. इस पे कोई action नहीं लेता है, तब तक उनके list में ये pending दिखा जाता है, इसलिए नोडल office य या P.O.P. की भी जिम्मेदरी है, कि इसकी जानकरी वो subscriber को दे दे, ताकि वो अपनी retirement प्रक्रिया समय पर पूरी कर सके हैं. Sir, अभीता कम ने बात की, कि subscriber claim ID से अपना pension कैसे प्राप्त कर सकता है, लेकिन अगर subscriber को अपना NPS account continue रखना है, तो इस claim ID का क्या होता है? Retirement के समय सबस्काइबर के पास exit के अलावा और भी दो options उपलब दे, एक है continuation of NPS account और दूसरा deferment of withdrawal, continuation याने subscriber अपना NPS account 70 साल की आयो तक continue कर सकता है, उसमें निवेश कर सकता है और उससे वो tax benefit भी ले सकता है, और इससे वो सिर्फ tax नहीं बजाता क्यों उसका retirement corpus भी बढ़ा दूसरा option है deferment of withdrawal, अगर subscriber को यह लगता है कि NPS से exit का यह उचीच समय नहीं है, तो इस तिति में वो अपने withdrawal को postpone कर सकता है, जिसे हम deferment कहते है, subscriber चाहे तो अपना lump sum withdrawal याने cash withdrawal को postpone कर सकता है, या सिर्फ annuity withdrawal को भी postpone कर सकता है, और चाहे तो lump sum और annuity position दोनों को postpone कर सकता है, deferment या continuation की प्रक्रिया in case of government subscriber, उनको retirement के 15 दिन पहले तक complete करनी होती है, यह पूरी प्रक्रिया online है, subscriber चाहे तो अपने login से यह deferment या continuation request initiate कर सकता है, और उसे अपने nodal office से authorize करवा सकता है, लेकिन अगर किसी कारणवाश subscriber को online initiate करना possible नहीं है, तो ऐसे स्तिति में यह option उसके nodal office को भी दिया गया है, जो subscriber के बहाफ पे deferment या continuation request initiate कर उसे authorize भी कर सकता है, और तुम्हारा जो सवाल था कि उस claim ID का क्या होगा, deferment या continuation request process होने के बाद भी आपका claim ID CRS सिस्टेम में मौझूद रहेगा, आप जब भी NPS से exit करना चाहोगे, तब इसी claim ID की मदद से आप online withdrawal request initiate कर सकते हैं, सर यहाँ पर में एक बात add करना चाहूंगी, individual subscriber अगर किसी कारणवश अपना NPS account defer या continue नहीं कर सका, तो उसका NPS account by default continue हो जाता है, 70 साल की आयू तक, इस थीति में भी आपका claim ID सिस्टेम में मौझूद रहेगा, आप जब भी NPS से exit करना चाहोगे, इसी claim ID की मदद से आप online withdrawal request initiate कर सकते हैं, जानवी यह सभी options जो deferment, continuous और exit इसकी पूरी जानकारी हमारे claim ID later में दी जाती है, इसमें deferment या continuation की step-by-step process और exit की भी step-by-step process की जानकारी later में रहती है, और subscriber की सुविधा की लिए NPS में जो annuity service provider है, उनकी contact details और उनकी अलग-अलग pension plan के बारे में भ continuation और deferment यह दोनों options के बारे में detail में चर्चा हमने हमारे एक वीडियो में की है, जो की इस चैनल पर उपरब्द है, सब्सक्राइबर चाहे तो यह वीडियो देखे, continuation और deferment के बारे में अधिक जानकारी प्राप कर सकता है, लेकिन अगर subscriber retirement के पहले ही NPS से exit करना चाहता है, तो उस case में claim ID कैसे generate होगा? इसके लिए Nodal Office को www.cra-nsd.com साइट पर जाना होगा, और अपने office login ID और password यूज़ कर, exit withdrawal request menu में जाकर, initiate generate claim ID option को select करना होगा, उसके बाद subscriber का plan submit कर generate claim ID option को select करके, withdrawal due to premature option को select कर request submit करनी होगे, इसके बाद Nodal Office को अपनी दूसरी user ID से इस request को authorize भी करना होगा, ज्यान रहें कि claim ID जनरेट करने के पश्चात ही subscriber online withdrawal request initiate कर पाएगा, सर, जैसे कि आपने कहा कि claim ID, subscriber के date of birth या date of retirement पर आधारित है, अगर किसी कारण वश, subscriber का date of birth या date of retirement सिस्टम में गलत register हो गया हो, तो क्या इस claim ID से withdrawal process हो सकता है? प्रैक्टिकल ये संभव है जानवी, तो इसलिए मैं फिर से कहना चाहूँगा, कि ये जो claim ID generation से लेके retirement ये तो छे मेने का समय है, subscriber को utilize करना चाहिए अपने अलग-अलग details verify करने के लिए, और अगर असर लगता है कि subscriber का date of birth या date of retirement गलत register होई हो, तो उसे वो rectify भी कर सकता है, for example, ऐसा हो सकता है कि किसी subscriber की actual date of retirement 31st October 2020 है, लेकिन registration के time, CRA system में वो date 31st October 2019 जन्रेट होई है, तो SSCT में claim ID April 2019 में ही generate किया जाएगा, और subscriber को इसी सुचेना भी मिल जाएगी, क्योंकि उसका retirement बात का है, उसे अपने अपने date of retirement को update करवाना होगा, और यहीं नहीं, date of retirement update करने के बाद जो claim ID जन्रेट हुआ है अभी, उसको भी उसको cancel करवाना पड़ेगा, claim ID कैंसल करने के लिए, नोडल अफिस को CRA में login करके, exit withdraw request option में initiate generate claim ID option को select करना होगा, उसके बाद plan enter कर, cancel claim ID option को select करना होगा, और साथी साथ subscriber का existing claim ID भी submit करना होगा, मैं फिर से एक बार दोराना चाहूंगा, कि यह जो 6 मेने का समय है, जो claim ID से लिए retirement तक उपलब्ध है subscriber के लिए, उसका उपयोग कर, अपने details verify करे, और अगर जरुवत हो, तो उसे update भी करे, ताकि आपकी retirement की प्रक्रिया समय पर complete हो सके, Sir, thank you very much, आपने विस्तार में हमें claim ID के बारे में बताया, तो दोस्तों, आज हमने देखा कि claim ID क्या होता है, यह कैसे generate होता है, इसकी जानकारी subscriber तक कैसे पहुँचती है, और pension प्राप्त करने की प्रक्रिया में इसका क्या महत्व है, मैं आशा करती हूँ, हमारे इस discussion से NPS subscribers क काफी लाब होगा, इस वीडियो में इतना ही, NPS के बारे में और अधिक जानकारी के लिए हमारा चैनल देखते रहे, अगर आपको हमारा यह प्रयास पसंद आया हो, तो इस वीडियो को लाइक करे, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, धन्यवाल